अक्सर हमारा कहना होता है कि आजकल के बच्चे मोबाइल से दूर नहीं रहते। यह सोच गलत है। अगर इन बच्चों को सही दिशा मिल जाए तो ये मोबाइल से भी दूर रहने को तैयार हैं। ये हमने रामलीलाओं में देखा, जब बच्चे शाम को आठ बजे ही रामलीला के ड्रेसिंग रूम में पहुंच जाते हैं और वहाँ की ड्रेसें निकाल कर पहनते हैं और इनमें एक बड़ा शौक़ देखा गया है जो वास्तव में दिखाता है कि हमारी भूलों या हमारी लापरवाही के कारण ही ये बच्चे मोबाइल के आदि हो जाते हैं। अगर इनको सही खेलकूद या रंगमंच जैसे साधन मिल जाएं तो ये बच्चे मोबाइल को छोड़कर भी जो है अन्य तरीके से काम में लग सकते हैं। और ये एक रामलीला के दौरान इन बच्चों का उत्साह देखने को मिलता है। जहां ये मोबाइल से दूर होते हैं, वहीं प्रभु श्री राम जी की शिक्षाओं को भी ग्रहण करते हैं और रामलीला में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं, रंगमंच पर अपनी कला भी दिखाते हैं। इन बच्चों का ये उत्साह वास्तव में हमें सोचने पर मजबूर करता है कि ये बच्चे शाम होते ही रामलीला में पहुंच जाते हैं और वहां जैसे भी हो तैयार होकर इनमें होड़ लगी रहती है कि हम आज रंगमंच के ऊपर भगवान की लीला में शामिल होंगे, वहां अभिनय करेंगे। तो बड़ा विचारणीय विषय सामने आया है कि इन बच्चों को हम इनके नज़रिए से देखें कि ये बच्चे क्या चाहते हैं। बच्चे वास्तव में मोबाइल से दूर रहना चाहते हैं, प्रभु से जुड़ना चाहते हैं। जय श्री राम।